विस्टाडोम कोच की सबसे बड़ी खासियत है कि आप बाहर दूर तक देख सकते हैं और ये असम का खूबसूरत नज़ारा है। और इस लेक की अगर हम बात करें तो ये लेक अपने आप में अलग है, क्योंकि हम कह सकते हैं दलदली ज़मीन पर बनी हुई ये लेक है। और यहाँ अगर दिन के समय अगर आप आएंगे तो तमाम परिंदे आपको यहाँ पर उड़ते हुए नजर आएंगे। सर, क्या कहेंगे, इस तरीके की लेक और भी जगहों पर आप विस्टाडोम के जरिए दिखाएंगे?
जितना है यहाँ इतनी खूबसूरती है पूरे नॉर्थ ईस्ट में, बहुत कुछ देखने के लिए होगा। जैसे जैसे धीरे धीरे विस्तार होगा विस्टाडोम का, तो दर्श जो हमारे यात्रीगण हैं इसका लाभ उठा पाएंगे।
सर, यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि पहाड़ भी हैं और अगर हम बात करें मेघालय की, जो कि पड़ोस में ही है, तो मेघालय में अगर आप देखेंगे तो मेघालय को मेघालय इसलिए बोला जाता है क्योंकि मेघों का आलय, मतलब बादलों का घर है। तो बादलों का घर मेघालय पास में है और यहाँ पर तमाम तरीके की इस तरीके की छोटी-छोटी लेक्स आपको देखने को मिलेंगी। सर, अगर हम अलग-अलग रूट्स की बात करें, Haflong की बात करते हैं, तो वहाँ पर क्या-क्या देखने को मिलेगा लोगों को?
Haflong में काफ़ी ऊंचाई तक Railway लाइन चलती है, तो वहाँ पर पहाड़ों पर ऊपर जाकर के आप पहाड़ों के साथ साथ और जो नज़ारा सुंदर देखने को मिलता है बरसात के दिनों में बादल, तो बहुत ही खूबसूरत होता है इस तरह के Vistadome कोच से देखने का।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लेक है, लेक के अंदर भी आपको अलग-अलग तरीके का जलीय जीवन भी दिखेगा, तरह-तरह की चीज़ें दिखेंगी, लेकिन इसके लिए आपको कष्ट उठाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तमाम टूरिस्ट देश में ऐसा है वो जो सोचता है कि आसानी से चीज़ें देखने को मिलें, आराम से आप बैठिए, खाते पीते चले जाइए और देखते भी चले जाइए। अगर आप ऊपर नज़र डालेंगे तो ऊपर आसमान भी देख सकते हैं। आसमान के साथ साथ ये देखिए पुल निकल रहा है, एक पुल के ऊपर से हम लोग निकल रहे हैं और उस पुल का नज़ारा आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से ज़बरदस्त है। सर, इस लेक की अगर हम बात करते हैं तो कितनी एरिया में फैली हुई ये लेक है?
ये कम से कम 25 स्क्वायर मीटर में, 25 स्क्वायर किलोमीटर में तो ज़रूर होगा। ये बहुत बड़ा लेक है और इसको असम सरकार और केंद्र सरकार के जो एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट है वो इसको पूरी तरह से प्रोटेक्ट करने में मकसद वो उनका प्रोटेक्ट करने का उनका सफल रहे हैं इसको, क्योंकि इसे प्रिजर्व कर पाए हैं।
मतलब ये एक तरीके से संरक्षित लेक है और ये प्रिजर्व लेक है। और ख़ास बात यह है कि यहाँ पर जब विंटर शुरू होते हैं, खासतौर ये विंटर का सीज़न है, तो यहाँ अलग-अलग जगहों से सैलानी परिंदे भी आते हैं। तो यहाँ जब आप आएंगे, अगर आपके पास वक्त नहीं है तो आप Vistadome कोच में सफ़र करिए और इस लेक को देखते हुए निकल जाइए, एक अलग ही अंदाज में आप देख सकते हैं। और यहाँ पर, अ, शर्मा जी कुछ और बताना चाह रहे हैं, सर बताइए।
यहाँ पर ख़ास बात यह है कि दाईं तरफ हम लेक देख रहे हैं, बाईं तरफ पहाड़ियाँ हैं, तो पहाड़ियों पर हाथियों का यहाँ पर राज है। हाथी यहाँ से इस लेक में पानी पीने हर दिन दो बार तो ज़रूर आते हैं।
मतलब ये गजब की जगह है, आप समझ सकते हैं। पास में जो है पहाड़ हैं, जंगल हैं और वहाँ से हाथी यहाँ पर आते हैं इस लेक में पानी पीने के लिए। क्योंकि जब हम बात करते हैं अलग-अलग इलाकों की और ख़ास तौर पर जंगल की, तो जंगल के जो मूल बासिंदे हैं, ख़ास तौर पर हाथियों की अगर हम बात करें तो हाथियों को अलग-अलग जगहों के रास्ते पता होते हैं, एक निश्चित कॉरिडोर पर वो चलते हैं और उनको जन्म जन्मांतर तक, मतलब उनकी पीढ़ियां दर पीढ़ियां उसी रास्ते से जाती हैं। और Railway को भी यही मालूम है कि ये हाथी इधर से आते हैं और इस लेक में पानी पीने के लिए जाते हैं। देखिए किस तरीके से वहाँ पर हम कह सकते हैं कुछ टूरिस्ट हैं, जहाँ पर बॉनफायर है और इस तरीके की तमाम चीज़ें आपको यहाँ पर नज़र आएंगी। और ये जो लेक है एक बड़ी लेक है और संरक्षित लेक है। संरक्षित इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि अगर हाथियों की बात करेंगे तो हाथी यहाँ पर पानी पीने आते हैं, यानी अगर ये लेक खत्म हो गई तो हाथियों के लिए मुसीबत। और दूसरी बात यह है कि अगर ये Railway लाइन इस पर जो है लोको पायलट देख कर ना चले, बड़ी स्पीड में चले तो भी प्रॉब्लम। दूसरी बात यह है कि जो टूरिस्ट चलते हैं उनको भी तरह-तरह के नज़ारे यहाँ से देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ इस तरीके की हम कह सकते हैं ब्यूटी जगह-जगह मौजूद है, लेकिन उसका प्रचार प्रसार किए जाने की ज़रूरत है, उसको डेवलप किए जाने की ज़रूरत है। जब आप डेवलप करेंगे तो तमाम टूरिस्ट यहाँ पर आएगा, देश से भी आएगा, विदेश से भी आएगा। और यही कोशिश है भारतीय Railway की कि तमाम लोगों को Vistadome कोच के जरिए अलग-अलग इलाकों में जो प्राकृतिक संपदा है उसको दिखाया जाए। कैमरामैन डीके शर्मा के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, गुवाहाटी।